हेलो दोस्तों, आपका डी सेवेंटीन Classes में स्वागत है। हम DC मशीन पढ़ रहे थे। हम DC मशीन में DC motor के स्पीड कंट्रोल मेथड के बारे में पढ़ रहे थे। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने DC shunt motor के स्पीड कंट्रोल मेथड के बारे में जाना था। आज हम सीरीज DC motor के स्पीड कंट्रोल मेथड के बारे में जानेंगे। तो आपको पता है जो स्पीड कंट्रोल मेथड तीन प्रकार के होते हैं, एक magnetic field control method, दूसरा आर्मेचर कंट्रोल मेथड और तीसरा सप्लाई वोल्टेज कंट्रोल मेथड। ठीक है, तो हमने शंट फील्ड मोटर के लिए तीनों प्रकार के कंट्रोल मेथड पढ़ लिए थे। आज के इस लेक्चर में हम क्या सीरीज DC motor के लिए स्पीड कंट्रोल मेथड देखेंगे, जिसमें हमारा पहला है magnetic field control method. और इसमें magnet series DC motor speed control method में जो हमारा magnetic field control method है, इसमें भी तीन चार प्रकार के कंट्रोल मेथड होते हैं, जिसमें हमने जिसमें हम पहला कंट्रोल मेथड पढ़ेंगे बाय magnetic field diverter, ठीक है, जिसे कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र अपवर्तक द्वारा, ठीक है। तो ये इसका सर्किट डायग्राम है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा सीरीज DC motor में जो हम magnetic field diverter method का जब यूज करते हैं स्पीड कंट्रोल के लिए, तो इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा सीरीज फील्ड वाइंडिंग होता है इसके समांतर में एक रेजिस्टेंस, परिवर्तनीय रेजिस्टेंस मतलब वेरिएबल रेजिस्टेंस जोड़ देते हैं, जिसे डाइवर्टर कहते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, जो हमारा सीरीज फील्ड वाइंडिंग होता है उसके समांतर में एक परिवर्तनीय प्रतिरोध जोड़ देते हैं, जिसे हम डाइवर्टर कहते हैं। देखिए अब यहाँ से स्पीड कैसे कम होगा देखते हैं, इसे समझते हैं। जब मान लीजिए आपका ये डाइवर्टर ना लगा हो तो, तो हम क्या magnetic field control method पढ़ लें, तो आपको पता है एन व्युत्क्रमानुपाती होता है फ्लक्स के, ठीक है, आपने ये क्वेश्चन पढ़ा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आपका जो series field series field flux है वो किस पे निर्भर करेगा, सीरीज करंट पर, ठीक है, सीरीज फील्ड करंट पे, I S E पे, ठीक है। जो फ्लक्स है वो I S E के अनुपाती है, ठीक है, मतलब सीरीज फील्ड करंट के। और आपको पता है सीरीज DC motor में आर्मेचर करंट I S E और आई, ठीक है, जब आपका ये डाइवर्टर नहीं लगा है तो ये तीनों करंट आपस में समान होंगे, ठीक है, जहां I A equal I equal I S E, क्यों? क्योंकि ये तीनों सीरीज में होंगे करंट, ठीक है। जब आपका ये डाइवर्टर नहीं लगा होगा तब की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तब आपके करंट क्या होंगे, तीनों सीरीज में होंगे, तो तीनों आपस में बराबर होंगे, ठीक है। तो ये आपका नॉर्मल मतलब किसी स्पीड पे आपका मतलब आपका मोटर किसी स्पीड पे गति कर रहा होगा, मान लीजिए उस समय आपका मोटर हज़ार आरपीएम पे गति कर रहा था, ठीक है।
ठीक, मान लेते हैं कि हज़ार आरपीएम पे गति कर रहा था, ठीक है। तो ये समान गति है, नॉर्मल गति है, उसके लिए हम देख रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब स्पीड कंट्रोल करने के लिए हम सीरीज DC motor का क्या करेंगे, अब एक इस, इस सीरीज फील्ड वाइंडिंग के समांतर में क्या एक वेरिएबल रेजिस्टेंस जोड़ देंगे, ठीक है। तब यहाँ से अब देखते हैं तो हमारा तो इक्वेशन वही है एन अनुक्रमानुपाती वन अपान फाइव, ठीक है, जहाँ हमें पता है फ्लक्स अनुक्रमानुपाती ये है I S E के, ठीक है। अब यहाँ से आपका देखिए, जब हम यहाँ पर डाइवर्टर जोड़ देते हैं तो आपका I current पहले सीधा I S E, मतलब ये जब डाइवर्टर नहीं जुड़ा था तब आपका क्या था, आई ए, आई और I S E तीनों इक्वल थे, ठीक है। लेकिन अब क्या है, अब आपका I current दो भागों में बट जा रहा है, एक I S E एक I D, जब आप स्पीड कंट्रोल मेथड यूज कर रहे हैं सिर्फ DC motor के लिए, ठीक है। कौन सा method, magnetic field diverter वाला मेथड, ठीक है। तो इस समय आपका I S E और I D दोनों क्या है, मतलब आई आपके दो भागों में टूट जा रहा है, एक I D और एक I S E. मतलब अगर मान लीजिए आपका पहले मोटर को जहाँ आई 20 एम्पियर था तो I S E भी 20 एम्पियर था जब आपका डाइवर्टर नहीं लगा था। लेकिन अब देखिए, जब आपका अब आई मान लीजिए बी सी है, लेकिन अब I S E को 20 नहीं मिला होगा, कुछ, कुछ करंट I D में जा रहा होगा, क्यों से अब क-, करंट यहाँ इस पॉइंट से क्या हो गया है, बट चुके हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए I D में द-, 10 एम्पियर करंट जा रहा है तो इसका मतलब I S E में भी दस कर-, दस एम्पियर करंट मिलेगा, तभी तो दस दस बीस होगा, ठीक है। तो आपका क्या होगा, करंट बढ़ जाएगा। तो यहाँ से देखिए I S E बराबर हो जाएगा आई माइनस I D, यही तो होगा। मतलब क्या, I S E बराबर होगा आई, आई में से I D घटा दीजिए तो वही I S E होगा, ठीक है आपका। तो यहाँ से देखिए जो आपका I D अनुपाती वन अपान आर डी के, यही तो इसको लिख सकते हैं। देखिए I D into I R D, ठीक है, बराबर बी लिखेंगे तो वोल्टेज दोनों के लिए सेम है और वोल्टेज हमारा कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो I D अनुपाती वन अपान आर डी, ठीक है। तो आप अगर जो हमारा परिवर्तनीय रेजिस्टेंस है आर डी उसका मान घटाएंगे तो I D मतलब हमारा जो, अ, डाइवर्टर करंट है वो बढ़ेगा। अगर वो बढ़ रहा है, यहाँ से देखिए ये बढ़ रहा है I D का मान, तो आई का मान टोटल घटेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए ये 20 था और ये 10 एम्पियर था, तो आपको I S C कितना 10 ही एम्पियर मिल रहा है, ठीक है। और हम यहाँ रेजिस्टेंस और कम करेंगे तो ये और बढ़ेगा। अगर ये आपका 12 हो जाता है तो 20 में से 12 गए तो I S C 8 ampere हो गया, ठीक है। अगर ये 8 एम्पियर हो रहा है, अगर I S E का मान घट रहा है, मतलब सीरीज फील्ड करंट का मान घट रहा है, तो फ्लक्स का मान भी घटेगा। अगर आपका फ्लक्स का मान घट रहा है, यहाँ से देखिए, तो क्या आपका स्पीड बढ़ेगा, ठीक है। एक बार और फिर से समझिए, यहाँ से हमने क्या बताया कि आपका जो आईडी है विभेद मान पाती है आरडी के, ठीक है। अगर हम जो ये परिवर्तनीय रेजिस्टेंस है इसका मान घटाएंगे, ठीक है, तो आईडी मतलब जो हमारा डाइवर्टर करंट है उसका मान बढ़ेगा। तो आपको पता है जो I S E है वो बराबर है आई माइनस I D के, मतलब जो हमारा सप्लाई करंट है माइनस डाइवर्टर करंट, ठीक है। अगर आपका मान लीजिए सप्लाई करंट 20 एम्पियर था और आपका डाइवर्टर करंट अभी क्या है 10 एम्पियर है, ठीक है, तो आपको सीरीज फील्ड करंट कितना मिल रहा है 10 एम्पियर, ठीक है, कितना मिल रहा है 10 एम्पियर मिल रहा है, ठीक है। लेकिन मैंने क्या कहा, रेजिस्टेंस का मान जैसे जैसे घटाएंगे I D का मान वैसे वैसे बढ़ेगा, ठीक है। तो और मान बढ़ाएंगे तो आपका I S C का मान अब फिर और घटेगा, ठीक है। क्या होगा, I S C का मान और घटेगा। अगर मान लीजिए हम बढ़ा के इसे और बढ़ा आर डी का मान बढ़ा रहे हैं तो I D का मान बढ़ा, मान लीजिए बारह हो गया तो ये तो बीस ही है, तो बीस में से बारह गए तो आठ एम्पियर अब मिल रहा है, तो ठीक है। I S E का मान घट रहा है तो आपको पता है फ्लक्स अनुमापाती होगा I S E मतलब सीरीज फील्ड करंट के, ठीक है, ठीक है। तो अगर I S E का मान घट रहा है, देखिए पहले दस फिर आठ, और जब हमारा सीरीज में ही जुड़ा था तीनों इक्वल थे, तब ये बीस एम्पियर पा रहा था, I S E I और आई ए तीनों इक्वल थे, ठीक है। तो यहाँ घट रहा है तो I S E का मान घट रहा है तो फ्लक्स का मान भी घटेगा, और अगर आपका फ्लक्स का मान घटा घट रहा है तो आपको पता है एन व्यतिक्रमानुपाती है फ्लक्स के, तो अगर फ्लक्स का मान घट रहा है तो एन का मान बढ़ेगा, ठीक है, एन का मान बढ़ेगा। इसका मतलब अगर हम जो हमारा डाइवर्टर रेजिस्टेंस है या जिसे हम परिवर्तनीय रेजिस्टेंस है इसका मान घटाएंगे तो हमारे मोटर का स्पीड बढ़ेगा, लेकिन हम जो मोटर का सामान्य स्पीड है, नॉर्मल स्पीड है, उससे ऊपर की गति को नियंत्रित कर सकते हैं, मतलब प्राप्त कर सकते हैं। जैसे अगर आपका आरपीएम समान नॉर्मल में हज़ार आरपीएम पे गति कर रहा था, ठीक है, तो इससे ऊपर की गति को हम नियंत्रित कर सकते हैं, मतलब प्राप्त कर सकते हैं, इससे नीचे की गति को नहीं, ठीक है। अब इसे कैसे लिखेंगे, यहाँ से देखिए लिखेंगे समान गति के लिए संबंध, सूत्र संबंध, ठीक है। तो आपको पता है एन व्यतिक्रमानुपाती है फ्लक्स के, और आप जाते हैं, आप जानते हैं जो फ्लक्स है वो अनुक्रमानुपाती है सीरीज फील्ड करंट के। और जहां आपको पता है नॉर्मल अवस्था में जब हमारा समान गति पे मोटर, अ, गति कर रहा है, मतलब जब आपका डाइवर्टर नहीं लगा हुआ है, ठीक है, तो आई ए बराबर होगा आई बराबर I S E, मतलब तीनों करंट आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है, तीनों करंट आपस में बराबर होंगे, कैसे, तीनों करंट आपस में कैसे सीरीज में है, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे, क्या, गति नियंत्रण के लिए, गति नियंत्रण के लिए सूत्र संबंध, तो एन व्यतिक्रमानुपाती फ्लक्स के, ठीक है, आप जानते हैं आपका जो फ्लक्स है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, I S E पे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए अब आप, आपका जब, अ, मतलब परिवर्तनीय रेजिस्टेंस लग रहा है तो आ, आपका जो I current है वो दो भागों में विभक्त हो जा रहा है इस पॉइंट पे, ठीक है। तो यहाँ से हम जानते हैं जहाँ चूँकि I S E बराबर हो जाएगा आई माइनस I D, ठीक है, यही तो होगा आई माइनस I D, मतलब आपका जो I D में से जो हम घ-, आई जो करंट है उसमें से I D घटा लेंगे तो I current मिलेगा। और आप एक चीज़ जानते हैं जहाँ I D अनुक्रमानुपाती है, व्यतिक्रमानुपाती है आर डी के, ठीक है, तो जैसे जैसे हम इस फी-, मतलब परिवर्तनीय रेजिस्टेंस का मान घटाएंगे तो देखिए ये I D आपका बढ़ेगा, बढ़ेगा, ठीक है। तो I D का मान जैसे जैसे बढ़ेगा तो टोटल आई में से ये घटेगा तो I S C का मान कम होगा, यहाँ से फ्लक्स का मान कम होगा तो फ्लक्स का मान कम होगा तो स्पीड बढ़ेगी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए तो आपका स्पीड बढ़ेगी। तो हम क्या कर रहे हैं, अगर हम आर डी का मान मतलब ड-, अ, परिवर्तनीय रेजिस्टेंस का मान घटा रहे हैं तो हमारा एन का मान बढ़ रहा है, मतलब मोटर की गति बढ़ रही है। लेकिन हम मोटर की गति कैसे, जो हमारा सामान्य स्पीड है उससे ऊपर की गति को प्राप्त कर सकते हैं, उससे नीचे की गति को नहीं, मतलब उससे ऊपर की गति को कंट-, अ, मतलब इस मेथड द्वारा नियंत्रित कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से निष्कर्ष क्या निकला, कि जो हमारा एन है वो व्युत्क्रमानुपाती है, एन व्युत्क्रमानुपाती है आर डी की। क्यों? क्योंकि जब हम आर डी का मान मतलब परिवर्तनीय रेजिस्टेंस का मान घटा रहे हैं, ठीक है, या इसे कह सकते हैं अपवर्तक प्रतिरोध का मान जब हम घटा रहे हैं तो हमारा एन का मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये एन व्युत्क्रमानुपाती है आर डी के, अर्थात अपवर्तक प्रतिरोध आर डी का मान बढ़ाने से गति मोट-, मोटर की गति बढ़ती है, ठीक है। अपवर्तक प्रतिरोध का मान बढ़ाने से मोटर की गति बढ़ती है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, सीरीज DC motor के लिए magnetic field control method में हमारा पहला क्या था, by magnetic field diverter method, ठीक है। और ये इसका सर्किट डायग्राम है, ठीक। आप इसे ऐसे लिख सकते हैं या अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में।